बच्चों, हेनरी फेयोल सर के 14 प्रिंसिपल्स को समझने से पहले आइए हम थोड़ा हेनरी फेयोल सर के बारे में जानते हैं। सर हेनरी फेयोल, इनका जन्म फ्रांस में हुआ था और इनका जन्म हुआ था 1841 में। ये बेसिकली एक इंजीनियर थे और इन्होंने 1860 में अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री कंप्लीट करके एक कोल कंपनी में एज ए इंजीनियर पोस्ट पे ये नियुक्त हुए। आगे चलकर इनकी कार्यक्षमता को देखकर इन्हें 1866 में मैनेजर या प्रबंधक के रूप में प्रमोट किया गया। इसके पश्चात 1887 में इन्हें महाप्रबंधक बना दिया गया। हम यह भी कह सकते हैं कि sir Henri Fayol principles of management के जनक भी हैं या इन्हें कहा जाता है father of principles of management. इन्होंने 1961 में एक ग्रंथ लिखा जिसे सामान्य एवं औद्योगिक प्रबंध के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगर हम देखें तो इन्होंने जो योगदान दिए हैं हम उनके बारे में जानें तो इनके तीन योगदान हैं। पहला योगदान इन्होंने तकनीकी एवं प्रबंधकीय कौशल के बीच के अंतर को समझाया। दूसरा योगदान इस तरह है कि हमने जो मैनेजमेंट के जो मुख्य कार्य जाने थे, कौन-कौन से, planning, organising, staffing, directing, controlling, इन्होंने उसको फाइंड आउट किया या उसको खोज निकाला। और last but not the least, इन्होंने जो 14 प्रिंसिपल्स दिए हैं मैनेजमेंट के, जिसके बेसिस पर अगर कोई मैनेजर या मैनेजमेंट उसको फॉलो करता है तो वो इजीली अपने टास्क को पूरा कर सकता है या टारगेट को पूरा कर सकता है। आइए फेयोल सर के को जानने के बाद या उनकी छोटी सी जीवनी जानने के बाद हम उनके 14 प्रिंसिपल्स को जानते हैं। 14 प्रिंसिपल्स में से जो पहला प्रिंसिपल है, सर का पहला प्रिंसिपल है कार्य विभाजन का सिद्धांत, अर्थात प्रिंसिपल ऑफ वर्क डिवीजन। इसमें क्या होता है, किसी भी टास्क को छोटे-छोटे भागों में बांट दिया जाता है और उस छोटे-छोटे भागों के कार्य को उनके स्पेसिफाइड जो, जो उस कार्य करने में स्पेशलाइजेशन है जिनकी, उनको सुपुर्द कर दिया जाता है और इस तरह उस पूरे कार्य को पूरा किया जाता है। हम इसे एक एग्जाम्पल के तहत समझ सकते हैं। अगर किसी क्लास में किसी एक टीचर को हर सब्जेक्ट को पढ़ाने को कहा जाए तो उसके लिए समस्या उत्पन्न हो जाएगी, क्योंकि वो हर सब्जेक्ट में उसकी विशेष योग्यता नहीं रहेगी। इसीलिए क्या किया जाता है कि हर सब्जेक्ट के लिए एक टीचर आइडेंटिफाई किया जाता है कि एक अलग टीचर एक अलग सब्जेक्ट को पढ़ाएगी जिसमें उसकी विशेष योग्यता रहेगी या जो उस सब्जेक्ट को अच्छी तरह से जानता है। तो इस तरह से वर्क ऑफ डिवीजन मेथड काम करता है। अब देखिए इसके प्लस पॉइंट्स ये थे कि कार्य बहुत अच्छी तरह समाप्त हो सकता है या कार्य का पूरा बहुत अच्छी तरह होता है। दूसरी चीज़ यह होती है कि ये स्पेशलाइज्ड लोगों द्वारा पूरा होता है, मतलब जो वर्क जिस व्यक्ति को अलॉट किया गया है या देख के किया गया है कि वो टास्क जो है या जो स्पेसिफिक टास्क है वो एक स्पेशलाइज्ड व्यक्ति को दिया जाए जिससे कि वह कार्य अच्छी तरह से पूरा हो सके। अगर इसके हम नेक्स्ट देखें कि या उसके हम उल्टा कॉइन का दूसरा साइड देखें, अगर हम इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करते हैं तो क्या स्थितियां उत्पन्न होती हैं कि कार्य एक व्यक्ति के द्वारा पूरी तरह नहीं अच्छी तरह पूरा किया जा सकता, उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे और क्या होगा, जो टारगेट या ऑब्जेक्टिव डिसाइड हुआ है वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं होगा। तो इस तरह से हेनरी सर का first principle work of division हमने समझा। आइए अब हम इसके दूसरे प्रिंसिपल को समझते हैं। उन्होंने जो दूसरा प्रिंसिपल दिया है उसके अनुसार अधिकार एवं दायित्व का सिद्धांत है वो, यानी principle of authority and responsibility. कहने का मतलब ये है, अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में किसी अधिकारी को क्या कर्तव्य दिए गए हैं या कह सकते हैं अगर उनको कोई दायित्व दिए गए हैं, लेकिन उसको पूरा करने के लिए अगर उन्हें अधिकार नहीं दिए जाएंगे तब वहाँ पर क्या होगा, उद्देश्य की प्राप्ति होना मुश्किल है या उद्देश्य की प्राप्ति नहीं की जा सकती। इसे अगर हम एक उदाहरण से समझें तो इस तरह समझ सकते हैं। मान लीजिए जो कस्टमर्स को देखते हुए मार्केटिंग मैनेजर ने प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी बढ़ाने के लिए, मतलब प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए प्रोडक्ट मैनेजर से बात की। उन्होंने कहा कि जो हमारा उत्पाद है उसकी आवश्यकता बढ़ गई है या मार्केट में उसका बहुत उपयोग हो रहा है, तो उसका प्रोडक्शन की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए। इस स्थिति में प्रोडक्शन मैनेजर ने अपने जो सबॉर्डिनेट्स हैं या अपने अंदर जो अधिकारी कार्य कर रहे हैं या वर्कर कार्य कर रहे हैं उनको निर्देश दिया कि भाई हमें प्रोडक्शन बढ़ाना है, आप लोग प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए। उन्होंने उन्हें कर्तव्य तो सौंपा लेकिन अधिकार नहीं दिया कि वह रॉ मटेरियल जो प्रोडक्शन के लिए रॉ मटेरियल लगेगा या जो रिसोर्सेस लगेंगे वह वह कहीं से ला सकें या बता सकें। इस स्थिति में निष्कर्ष यह निकला कि जो टारगेट अचीव करना था या जितनी क्वांटिटी में प्रोडक्शन होना था उस क्वांटिटी में प्रोडक्शन नहीं हो पाया। तो यहाँ स्थिति क्या निकली कि कर्तव्य तो बताया गया कि आपका कार्य है कि आपको इतने समय में इतनी क्वांटिटी का प्रोडक्शन करना है, लेकिन अधिकार से वंचित रह कर दिया गया कि आपको ये अधिकार है कि अगर आपको इतनी क्वांटिटी में ये रिसोर्सेज चाहिए, चाहे वो रॉ मटेरियल हो या चाहे ह्यूमन रिसोर्सेज हो या कुछ अलग तरह की मशीनें चाहिए, तो आप उसको मंगवा सकते हैं। ये अधिकार उन, उन्हें नहीं दिए गए। तो इस स्थिति में क्या हुआ कि वह जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड हुआ था या गोल डिसाइड हुआ था कि आपको इतने समय में इतना प्रोडक्शन करना है, वो नहीं हो पाया। इसलिए हेनरी फेयोल सर ने इस दूसरे प्रिंसिपल को दिया। उनके अनुसार अगर हम किसी अधिकारी को कर्तव्य देते हैं तो वहाँ उसे उसके अधिकार देना भी ज़रूरी है। इस स्थिति में होगा यह कि अधिकार देंगे तो कार्य जो है अच्छी तरह से पूर्ण हो जाएगा और जो अधिकारी अपने आप को क्या समझेगा, दृढ़ महसूस करेगा कि हम इस कार्य को करने के लिए हमें इतने अधिकार दिए गए हैं, हम इस कार्य को अच्छी तरह से कर सकते हैं और वह पूरे समर्पण भाव से उस कार्य को करेगा। ठीक है बच्चों, आइए अब हेनरी फेयोल सर के हम तीसरे जो प्रिंसिपल हैं उसको जानते हैं। उनके अनुसार आदेश की एकता व सिद्धांत यानी principle of unity of command, इसे हम छोटे से एक उदाहरण से समझते हैं। आप एक क्लास में स्टूडेंट हैं, ठीक है, वहाँ बहुत सारे टीचर्स हैं जो टीचर्स आपको सेम टाइम पे डिफरेंट कमांड देती हैं। अब सीन क्या क्रिएट होगा या संभावनाएँ क्या उत्पन्न होंगी? समस्या ये है कि आप किसके कार्य को पहले करें, यानी अगर आप किसी एक टीचर के कार्य को पहले करते हैं तो दूसरा टीचर आपसे नाराज़ हो जाएगा या आपका उन दूसरे टीचर का कार्य पूरा नहीं हो पाएगा। इस स्थिति में क्या होगा, आप असमंजस की स्थिति में पहुँच जाएँगे कि मैं किस कार्य को पूरा करूँ और कौन से टीचर का कार्य पूरा करूँ। इस स्थिति को समझते हुए जैसे आपने समा, समझा, ये तो मैंने एक छोटा सा उदाहरण लिया, सेम जो है ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे फंडा चलता है। अगर किसी प्रोजेक्ट पे वर्क हो रहा है तो वहाँ पर जो आदेश देने वाला व्यक्ति अगर एक होगा तो उसके सबॉर्डिनेट्स को काम करने में आसानी होगी। उनमें यह स्थिति उत्पन्न नहीं होगी कि पहले उस अधिकारी का, अधिकारी का काम करें कि पहले बी अधिकारी का काम करें। इससे क्या होगा, अगर ये प्रिंसिपल फॉलो नहीं होता तो समस्या क्या आएगी? समस्या ये आएगी, सबसे पहले कंफ्यूजन क्रिएट होगा, कौन से अधिकारी का काम पहले किया जाए। दूसरा, कार्य पूरा ही नहीं हो पाएगा इस असमंजस की स्थिति में। तीसरा समस्या ये उत्पन्न होगी कि अधिकारियों के बीच भी मतभेद हो जाएँगे, जिससे कि फर्म या ऑर्गेनाइजेशन का जो फाइनल गोल है या फाइनल ऑब्जेक्टिव है किसी टारगेट को पूरा करना, वह नहीं हो पाएगा। आइए अब हम इनके चौथे प्रिंसिपल को समझते हैं, जो है निर्देश की एकता व सिद्धांत, यानी principle of unity of direction. यह सिद्धांत भी हमारे आदेश के सिद्धांत जैसा ही है, लेकिन डिफरेंस इतना है कि इसमें अगर कोई ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय या लोगों का समूह किसी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है तो उसमें जो निर्देश दिए जाएँगे वो निर्देश देने वाला अधिकारी एक ही होना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि अगर प्रोजेक्ट का उद्देश्य एक है तो उस प्रोजेक्ट के उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो सिद्धांत फॉलो करेगा वो कोई एक अधिकारी एक सिद्धांत फॉलो करेगा। अगर उसमें दो अधिकारी रहेंगे तो वो अलग-अलग सिद्धांतों पर चलेंगे। इस स्थिति में क्या होगा, डिसबैलेंस की स्थिति उत्पन्न होगी और इससे क्या होगा, जो ऑब्जेक्टिव है या गोल है वो पूरा नहीं हो पाएगा। बच्चों, थर्ड प्रिंसिपल यानी आदेश की एकता व सिद्धांत और चौथा प्रिंसिपल निर्देश की एकता व सिद्धांत यानी principle of unity of direction को समझने के बाद आइए हम इन दोनों के बीच के अंतर को समझते हैं। बच्चों, आइए अब हम आदेश की एकता और निर्देश की एकता दोनों के बीच अंतर को निम्नलिखित आधार के बेसिस पे समझते हैं। पहला आधार है अर्थ, अर्थात मीनिंग। आदेश की एकता का अर्थ क्या है? इसके अनुसार प्रत्येक अधीनस्थ को केवल एक ही अधिकारी से आदेश प्राप्त होने चाहिए तथा उसे उसी अधिकारी के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए। और निर्देश की एकता का अर्थ क्या है? उद्देश्यों, समान उद्देश्यों वाली क्रियाओं के समूह के लिए एक ही अध्यक्ष एवं एक योजना होनी चाहिए। उसी तरह अगर हम दूसरा आधार लें, जैसे उद्देश्य यानी एम, इसके बेसिस पे अगर डिफरेंस समझें तो आदेश की जो एकता है उसका उद्देश्य भ्रांति को दूर करना और गलतियों के लिए उत्तरदेयता को निश्चित करना है, अर्थात दोहरी अधीनस्थता को रोकना है। और निर्देश की एकता का जो उद्देश्य है क्या है? उसका उद्देश्य संगठनात्मक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए सभी कर्मचारियों के प्रयासों को निर्देशित करना है, अर्थात क्रियाओं के अनदेखा होने को रोकना है। तीसरा बिंदु लेते हैं या तीसरा बेसिस लेते हैं महत्व यानी सिग्निफिकेंस। इसमें आदेश की एकता में महत्व को समझते हैं। इसके अनुसार यह कुशलता को बढ़ाता है और संगठन में सामंजस्य तथा अनुशासन लाता है। और निर्देश की एकता में क्रियाओं में एक रूपता एवं समन्वय लाता है। चौथा है अंतर प्रभाव यानी इम्प्लीकेशंस। इसमें आदेश की एकता में समझें तो इससे कर्मचारी व्यक्तिगत रूप से प्रभावित होते हैं और निर्देश की एकता में इससे पूरा संगठन प्रभावित होता है।
तो बच्चों, इससे हमने आदेश की एकता और निर्देश की एकता में अंतर को समझा। अंतर को जानने के बाद आइए अब हम इनके पांचवें जो प्रिंसिपल हैं उनको समझते हैं। पांचवा प्रिंसिपल है अनुशासन का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन। जैसे आप स्कूल जाते हैं, आप एज ए स्टूडेंट आपका डिसिप्लिन में होना बहुत ज़रूरी है। वैसे ही एक ऑर्गेनाइजेशन में हर एक एम्प्लॉय का डिसिप्लिन में होना ज़रूरी है। एक दूसरे के प्रति आदर का भाव, एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव और हर किसी के कार्य को महत्व देने का भाव होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर अनुशासन का सिद्धांत सर हेनरी फेयोल ने दिया। इसके बाद अगर हम छठवें सिद्धांत की तरफ आएँ तो छठवां सिद्धांत इस तरह से है कि सामूहिक हितों की प्राथमिकता का सिद्धांत, यानी principle of priority of group interest. मतलब किसी एक व्यक्ति को महत्व न देते हुए पूरे ग्रुप को, यानी जितने लोग एक कार्य को करने में सम्मिलित हैं उन सब के हितों को ध्यान में रखते हुए कोई भी डिसीजन लेना या किसी भी तरह की मदद करना या किसी भी तरह का कोई भी स्टेप लेना हम कह सकते हैं। इसमें सिचुएशन इस तरह से क्रिएट होती है कि अगर इस सिद्धांत को फॉलो नहीं किया गया तो सिनेरियो क्या होगा, इसमें मानवता का हनन होगा। दूसरा ये होगा कि ईर्ष्या की भावना जनरेट होगी। तीसरा यह होगा कि लोगों में समर्पण भाव से काम करने की इच्छा खत्म हो जाएगी। वो इसलिए होगी क्योंकि जब वह देखेंगे कि एक ही तरह के कार्य करने पर अपने साथी को अलग व्यवहार किया जा रहा है और उनके साथ अलग व्यवहार किया जा रहा है, इस स्थिति में उनका फर्म या ऑर्गेनाइजेशन के प्रति जो समर्पण का भाव है वो ख़त्म हो जाएगा। इन सभी स्थितियों से बचने के लिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को हमारे छठवें सिद्धांत या हेनरी फेयोल सर के छठवें सिद्धांत का पालन करना आवश्यक है। आइए अब हम हेनरी फेयोल सर के सेवेंथ प्रिंसिपल की ओर चलते हैं, जो कि है कर्मचारियों के पारिश्रमिक का सिद्धांत, यानी principle of remuneration of personnel. देखिए बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अगर किसी फर्म में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में जुड़ा है और वहाँ कार्य कर रहा है तो वह कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट करता है कि उसको एक हैंडसम रेम्यूनरेशन मिलेगा, यानी अच्छी सैलरी मिलेगी उसकी योग्यता के अनुसार। ठीक है, अगर उसे उसकी योग्यता के अनुसार अच्छी सैलरी मिलती है तो इस स्थिति में प्लस पॉइंट क्या होगा कि वह क्या होगा, सबसे पहले सेटिस्फाइड होगा, यानी वह एक संतुष्टि का अनुभव करेगा। दूसरी चीज़ क्या होगी, वह अपने कार्य को मन लगा कर करेगा जिससे कि वह ऑर्गेनाइजेशन के गोल को प्राप्त कर सके या जो टारगेट उसे दिया गया है उसे प्राप्त कर सके। तीसरी स्थिति यह होगी कि वह अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रति समर्पण भाव से काम करेगा, क्योंकि वह अपने ऑर्गेनाइजेशन से खुश है। अगर देखा जाए, अगर हम इस सिद्धांत का या कोई ऑर्गेनाइजेशन अगर इस सिद्धांत को फॉलो नहीं करता है तो उन्हें इन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उनको समस्याएँ आती हैं कि क्या होता है, जो अच्छे एम्प्लॉयज़ हैं वो तुरंत तुरंत क्या करते हैं, वो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन की तरफ स्विच कर जाते हैं जहां उन्हें अच्छा रेम्यूनरेशन मिल रहा है या जहां उन्हें अच्छी अच्छी सैलरी मिल रही है। दूसरी समस्या क्या आती है, उससे होता यह है कि उस संस्था या उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम भी ख़राब होता है कि भाई अब इस ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉपर ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं है या प्रॉपर रेम्यूनरेशन जो प्रिंसिपल्स या स्कीम्स नहीं चल रही, जिस वजह से यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ है वो अनसेटिस्फाइड है। इससे क्या होगा, उनका जो मार्केट वैल्यू है वो ख़राब होता है और मार्केट में जैसे ही फर्म का वैल्यू ख़राब होगा उससे होगा ये कि उनके प्रोडक्ट के मार्केटिंग स्ट्रैटेजी या उनके प्रोडक्ट के कंजम्पशन पे भी इसका असर पड़ सकता है। तो बच्चों, इससे हमने ये समझा कि कर्मचारियों के पारिश्रमिक का सिद्धांत फॉलो करना कितना ज़रूरी है। बच्चों, आइए अब हम हेनरी फेयोल सर के अगले प्रिंसिपल यानी एट्थ प्रिंसिपल की ओर बढ़ते हैं। इस प्रिंसिपल में केंद्रीकरण व विकेंद्रीकरण का सिद्धांत इन्होंने माना है, यानी इसको इंग्लिश में कहते हैं principle of centralisation and decentralisation. इसको अब हम इस तरह से समझ सकते हैं। टॉप लेवल के अधिकारियों में टॉप लेवल के अधिकारियों में जो अधिकार हैं पूरी तरह दे दिए गए, मतलब केंद्रीकरण। और विकेंद्रीकरण मतलब प्रबंध में सभी स्तरों पर अधिकारों का वितरण करना। अगर ये दोनों ही प्रॉपर होगा या सही तरीके से कार्य होगा तो उससे जो होगा ऑर्गेनाइजेशन के उद्देश्यों की प्राप्ति आसानी से की जा सकती है या अच्छी तरह की जा सकती है। अगर इस सिद्धांत को फॉलो नहीं किया जाए तो हम इससे होने वाले प्रॉब्लम्स को समझते हैं। अगर पूरी तरह से कोई ऑर्गेनाइजेशन केंद्री केंद्रीकृत है या कह सकते हैं सेंट्रलाइज्ड है, उस स्थिति में क्या होगा, या विकेंद्रीकृत है, दोनों ही स्थिति में क्या होगा, जो अधिकारी या अधीनस्थ अधिकारी, दोनों ही स्थितियों में उन पर कार्य का बोझ बढ़ जाएगा। दूसरी चीज़, अगर केंद्री केंद्रीकृत है या सेंट्रलाइज्ड है तो क्या होगा, इसमें जो टॉप लेवल अथॉरिटीज़ है या टॉप लेवल के जो अधिकारी हैं वो अपने पावर्स को मिसयूज़ भी कर सकते हैं।
तीसरी चीज़ क्या होगा, इस तरह के कार्य होने से जो अधीनस्थ हैं या सबॉर्डिनेट्स हैं उनमें क्या होगा, उनमें समर्पण की भावना की कमी आ जाएगी। तो एट द एंड हम इस प्रिंसिपल पे कह सकते हैं कि मैनेजमेंट में सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन प्रॉपर वे में अगर फॉलो होता है तो इस स्थिति में जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किए गए हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए उसे हम अचीव कर सकते हैं। आइए अब हम इसके नाइन्थ प्रिंसिपल की ओर बढ़ते हैं। नाइन्थ प्रिंसिपल है सोपान या संपर्क श्रृंखला का सिद्धांत, जिसे प्रिंसिपल ऑफ स्केलर चेन कहते हैं। हम एक इसे इस तरह समझते हैं। आप इस स्क्रीन पर एक ट्रायंगल देख रहे हैं, इसमें कुछ बिंदु अंकित हैं। यह एक ऑर्गेनाइजेशन के डिपार्टमेंट का ट्रायंगल है। मान लीजिए इस ट्रायंगल में जो A B C D E F G H I J K ये जो हैं अधिकारी बैठे हुए हैं, ठीक है। मान लीजिए अब डी अधिकारी को आई अधिकारी से कुछ काम है, तो पहले की स्थिति में कैसा होता था कि जो डी का डी अधिकारी है वो अपनी बात को सी से कहेगा, सी बी से कहेगा, बी ए से कहेगा, फिर ए जी तक पहुंचाएगा उसी बात को, फिर जी एच तक, और तब जाकर के वो आई तक बात पहुंचेगी। इससे क्या होगा, इससे कम्युनिकेशन का फ्लो जो है वो बिगड़ता है, पहली चीज़। दूसरा, जो ओरिजिनल मैसेज है, जो ओरिजिनल बात अधिकारी डी को अधिकारी आई से कहनी थी, वो क्या होगी, थोड़ी रूपांतरित हो जाएगी, तोड़ मरोड़ दी जाएगी अपने अनुसार। इससे क्या होगा, जो ऑब्जेक्टिव फुलफिल करने के लिए जो बात कही जा रही थी या मैसेज दिया जा रहा था, फुलफिल समय पर नहीं होगा। इससे वर्क जो शेड्यूल होगा वो लेट हो जाएगा। तो बच्चों हम यह कह सकते हैं कि ये जो स्केलर चेन है इसमें क्या होता है, स्केलर चेन में एक गैंग प्लैंक बना दिया जाता है। मतलब जो अधिकारी डी है वो अधिकारी आई से डायरेक्ट कांटेक्ट करके बात कर सकता है, उन्हें अन्य अधिकारियों से संपर्क में आने की ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों इस तरह से हम जो स्केलर चेन के प्रिंसिपल को समझते हैं। आइए हम अब इसके अगले प्रिंसिपल यानी टेंथ प्रिंसिपल पर चलते हैं। टेंथ प्रिंसिपल है व्यवस्था तथा क्रमबद्धता का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर। देखिए बच्चों, ऑर्डर सभी चीज़ों का होना चाहिए, चाहे वो मशीन का हो, चाहे अपने को इनपुट मंगवाना है जैसे रॉ मटेरियल्स मंगाना है, या फंड का फ्लो करना है, या अपने सबॉर्डिनेट से वर्क लेना है, ये सभी चीज़ें ऑर्डर्ड फॉर्मेट में होनी चाहिए। अगर इनका ऑर्डर बिगड़ेगा या क्रमबद्धता बिगड़ेगी तो इस स्थिति में अगर हमें किसी चीज़ की आवश्यकता है और हमारे पास वह पहले से उपलब्ध नहीं है तो हमें क्या होगी, आगे समस्या उत्पन्न हो जाएंगी। इन सारी समस्याओं से बचने के लिए हमें अपने सारे रिसोर्सेज को ऑर्डर्ड फॉर्मेट में रखना ज़रूरी है, जिससे कि समय आने पर हम उसका उपयोग सही तरीके से कर सकें। और जो ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल है, अगर वो ऑर्डर्ड फॉर्मेट में रहते हैं तो वह क्या होगा, वो समर्पण भाव से अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रति डिवोशन से काम करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आइए अब इसके बाद हम जो है इसके अगले सिद्धांत यानी इलेवेंथ जो प्रिंसिपल है उसकी ओर बढ़ते हैं। जो इलेवेंथ प्रिंसिपल है उनके अनुसार न्याय एवं समता का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी कहते हैं उसे। अब क्या होता है, हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, हमारा जो सुपीरियर है, हमारा जो बॉस है कह सकते हैं, अगर हमारा बॉस हम सभी सबॉर्डिनेट्स के साथ एक जैसा व्यवहार करेगा तो उस स्थिति में क्या होगा, उस स्थिति में यह होगा कि हम सब के बीच एक अच्छी सद्भावना बनी रहेगी। हमारे बीच के जो टर्म्स हैं या एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप है या एम्प्लॉय एम्प्लॉय रिलेशनशिप है वो सही बना रहेगा, जिससे कि जो फर्म या ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है या जो गोल है वो प्रॉपरली और अच्छी तरीके से अचीव किया जा सकता है। लेकिन अगर यही इक्विटी नहीं बनी रहेगी तो क्या होगा, ईर्ष्या की भावना आएगी, मतभेद आएंगे और जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किए गए हैं वो सही समय पर पूरे नहीं हो सकते। तो बच्चों इस तरह से हमने ग्यारहवें प्रिंसिपल को समझा। आइए अब हम इसके अगले प्रिंसिपल की ओर बढ़ते हैं। बच्चों आइए, जो अगला जो सिद्धांत है हेनरी फेयोल सर का ट्वेल्थ प्रिंसिपल है स्थायित्व का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ स्टेबिलिटी। अब देखते हैं हम अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी एम्प्लॉय स्टेबल है, मतलब वो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन से सेटिस्फाइड है। दूसरी चीज़ क्या होगी, अगर वो सेटिस्फाइड है तो वह अपने से मन लगाकर या अपना पूरा तन मन धन लगा करके यानी अपनी पूरा इच्छा शक्ति से वो क्या करेगा, अपने पन से वो उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करेगा। अगर हम देखें तो स्थायित्व का सिद्धांत के अनुसार अगर इस सिद्धांत को फॉलो नहीं किया जाए तो क्या-क्या समस्याएं आएंगी। अगर इस सिद्धांत को फॉलो नहीं किया जाएगा तो अच्छे कर्मचारी दूसरे फर्म में शिफ्ट हो जाएंगे या दूसरे फर्म में चले जाएंगे, जिससे कि फर्म को लॉस होगा। दूसरी चीज़, सेम स्किल की ट्रेनिंग फिर से ऑर्गेनाइज करनी पड़ेगी, मतलब क्या होगा, खर्चा बढ़ेगा। जब खर्चा तो बढ़ रहा है लेकिन क्या वही क्वालिटी प्रोडक्ट हमको वापस मिल रहा है, मतलब ह्यूमन रिसोर्स के एस्पेक्ट में मैं बात कर रही हूँ। क्या जिस तरह के मानवीय रिसोर्स या ह्यूमन रिसोर्स हमने खोए हैं, क्या उसी तरह की क्वालिटी में ह्यूमन रिसोर्स हमको मिलेंगी? नहीं, ये पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। इसीलिए जो है इस सिद्धांत का फॉलो होना बहुत ज़रूरी है। अपने जो ऑर्गेनाइजेशन में रहने वाले अधिकारी हैं या कर्मचारी हैं, उनको क्या करना है, हमेशा उनको खुश रखना है, उनको स्टेबल बनाए रखना है, जिससे कि ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है पूरी तरह से पूरा हो सके। अगले हम प्रिंसिपल की ओर बढ़ते हैं। तो थर्टीन प्रिंसिपल है पहल शक्ति का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव। इनिशिएटिव मतलब जब भी कुछ नया करना है तो उसे हम इनिशिएटिव कहते हैं। किसी कार्य को करने के लिए पहला कदम उठाना है उसे हम इनिशिएटिव कहते हैं। तो चाहे वो कर्मचारी हो चाहे अधिकारी हो, अगर कुछ नया अच्छा आइडिया आता है या अपनी कंपनी के गोल्स को अचीव करने के लिए कुछ नए टेक्निक्स जनरेट होते हैं, अगर उनको आइडिया रखना है या उन आइडियाज़ को फॉलो करना है तो उन्हें ये अधिकार भी देने पड़ेंगे और सबसे पहले उन्हें अपनी बात को सामने रखने का अधिकार देना पड़ेगा। इस स्थिति में यह होगा कि जो वहाँ का एम्प्लॉय है वो अपने आप को पावरफुल महसूस करता है। किस लिए? कि वह अपने कंपनी को अपना समझने लगता है, जिससे वह यह सोचने लगता है कि हम जो भी करेंगे वो हम अपनी कंपनी के, हमें उसे बेनिफिट्स के लिए करेंगे और वह पूरी मन लगाकर उसके लिए काम करता है। दूसरी चीज़ ये होता है वह स्टेबल हो जाता है, उसका अस्थायी होने की जो शंका है वो ख़त्म हो जाती है, मतलब वो दूसरी कंपनी की ओर शिफ्ट नहीं होगा। और इस स्थिति में वह क्या होगा, एक अच्छा कर्मचारी हमारे उसी ऑर्गेनाइजेशन में विद्यमान रहेगा, जिससे जो एंड रिजल्ट्स हैं या ऑब्जेक्टिव जो डिसाइड किए हैं, दिया हुआ जो टारगेट डिसाइड किया है, वो एट the end प्राप्त हो जाता है। तो बच्चों यहाँ पे थर्टीन्थ प्रिंसिपल भी इम्पॉर्टेंट है। इसी तरह अगर हम फोर्टीन्थ प्रिंसिपल को की ओर चलें तो जो कहता है सहयोग एवं सहकारिता का सिद्धांत, यानी principle of cooperation and cooperativeness. मतलब यहाँ पे सहयोग का सिद्धांत है, यहाँ पे मैं नहीं आएगा, यहाँ हम वाला भावना आनी चाहिए, हम वाली भावना। मतलब एक फर्म को या एक ऑर्गेनाइजेशन को प्रत्येक कर्मचारी को अपना परिवार समझ के चलना चाहिए। वहाँ केवल स्वयं के विकास के बारे में नहीं सोचना है, चाहे वो टॉप लेवल अधिकारी हो, चाहे वो मैनेजमेंट लेवल का अधिकारी हो, या चाहे एक लोअर लेवल का अधिकारी हो। वहाँ सारे लोगों का विकास के बारे में या सभी लोगों के विकास के बारे में सोचना चाहिए, जिससे क्या होगा, जो समर्पण की भावना है ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो बढ़ जाएँगी। दूसरी चीज़, वो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तीसरी चीज़, कंपनी को फिर से ट्रेनिंग प्रोग्राम शेड्यूल कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वहाँ कॉस्ट बचा सकती है कंपनी। और चौथी, एट the end जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी कंपनी को रन करने के लिए कि उसका जो डिसाइडेड गोल या ऑब्जेक्टिव है वो उसको दिए हुए टाइम पीरियड में फुलफिल करेगा। तो बच्चों, इस तरह से हमने हेनरी फेयोल सर के चौदह प्रिंसिपल यानी फोर्टीन प्रिंसिपल्स की डिटेल स्टडी करी। आइए अब हम इन सिद्धांतों का परंपरागत तथा आधुनिक प्रभाव जानते हैं। फेयोल के प्रबंध के चौदह सिद्धांत प्रभावी हैं, परंतु इन सिद्धांतों का अर्थ बदल चुका है। निम्नलिखित सारणी फेयोल के प्रबंध सिद्धांतों के परंपरागत और वर्तमान प्रभावों में आए अंतर को दर्शाती है। बच्चों, चलिए पहले जो सिद्धांत है कार्य विभाजन, उसका परंपरागत प्रभाव देखते हैं। उसका परंपरागत प्रभाव है श्रमिकों की कार्य रूपरेखा में विशिष्टीकरण, और उसका आधुनिक प्रभाव क्या है? श्रमिकों की कार्य रूपरेखा में सामान्यीकरण। उसी तरह जो दूसरा प्रिंसिपल है प्राधिकार और उत्तरदायित्व, उसका परंपरागत प्रभाव क्या रहेगा? प्रबंधकों को अधिकार होते हैं, और उसका आधुनिक प्रभाव क्या होगा? कर्मचारियों के पास अधिकार होते हैं। इसी तरह अगर हम तीसरे सिद्धांत यानी अनुशासन के सिद्धांत पर परंपरागत प्रभाव देखें तो औपचारिक नियम और अधिनियम आते हैं, और आधुनिक प्रभाव देखें तो अनौपचारिक दबाव एवं नियंत्रण आते हैं। चौथे प्रिंसिपल की ओर चलते हैं जो कि है आदेश की एकात्मकता। इसमें परंपरागत प्रभाव यह है कि अधीनस्थ केवल संस्था एक अधिकारी को देंगे, और आधुनिक प्रभाव क्या है कि अधीनस्थ कई अधिकारियों को रिपोर्ट देंगे। पांचवा सिद्धांत देखते हैं निर्देश की एकात्मकता। इसमें परंपरागत प्रभाव है एक दिशा की ओर कार्य, और आधुनिक प्रभाव है कई दिशाओं की ओर कार्य। छठवें सिद्धांत को देखें तो यह है व्यक्तिगत हित की सामान्यतः के प्रति अधीनस्थता। इसमें परंपरागत प्रभाव क्या है? कर्मचारी संगठन संस्था को सौंप जाते हैं, और आधुनिक प्रभाव क्या है? संगठन कर्मचारियों को सौंपा जाता है। अगले प्रिंसिपल की ओर बढ़ें जो कि है कर्मचारियों का पारिश्रमिक। इसमें परंपरागत प्रभाव है उपर्युक्त पुरस्कार का भुगतान, या जो ज़रूरी है, जो पुरस्कार जितने ज़रूरी हैं उसका भुगतान। और उसका आधुनिक प्रभाव देखें, कार्य निष्पादन पर आधारित पुरस्कार।
आठवां प्रिंसिपल देखें तो केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण, इसमें परंपरागत प्रभाव है उच्च स्तर के हाथों में शक्ति का केंद्रीकरण, और इसका आधुनिक प्रभाव है शक्ति का वितरण समान रूप से प्रत्येक स्तर पर किया जाता है। नौवां अगर प्रिंसिपल देखें तो नौवां प्रिंसिपल है सोपान श्रृंखला। इसका परंपरागत प्रभाव है प्रत्येक स्तर से गुजरते हुए सूचना का एक और सरल प्रवाह, और इसका आधुनिक प्रभाव क्या है? मिथ्या और छोटा संप्रेषण। दसवें अगर हम चलें सिद्धांत की ओर तो यह है व्यवस्था। व्यवस्था परंपरागत प्रभाव है तो नियंत्रण के लिए मनुष्यों और माल की क्रमबद्ध व्यवस्था, और आधुनिक प्रभाव समन्वय के लिए मनुष्यों और माल की क्रमबद्ध व्यवस्था। ग्यारहवा है समता, इसमें परंपरागत प्रभाव है कर्मचारियों के साथ न्याय संगत और दयालुता पूर्वक व्यवहार, और आधुनिक प्रभाव क्या है? स्वामित्व की भावना का विकास। बारहवां प्रिंसिपल अगर देखें तो कार्यकाल में स्थायित्व, तो परंपरागत प्रभाव क्या होगा इसमें? कर्मचारियों को बने रहने के लिए उन्हें प्रशिक्षण देना, और आधुनिक प्रभाव होगा कर्मचारियों का लगातार प्रशिक्षण और विकास। तो बच्चों जैसे ही समय बदल रहा है, हमने देखा कि जो हमने सिद्धांत पढ़े चौदह सिद्धांत, उनमें से बारह सिद्धांत में हमने परंपरागत प्रभाव और आधुनिक प्रभाव को पढ़ा। आइए अब हम आगे वैज्ञानिक प्रबंध या सिद्धांत एवं पद्धतियों को जानते हैं।